जुति सचार जी चेत्र नवरात्र महाजाप कुछी दिनों में शुरू होने वाला है तो माता दुर्गा के नौ रूपों की पूजा नौ दिनों तक की जाएगी इन नौ दिनों में कौन-कौन से नौ भोग लगाना चाहिए माता दुर्गा के नौ रूपों की अब इस वर्स दोजार चोबीस में जो वासंतिक नवरात्र प्रारंब हो रहा है वशंत रितु का नवरात्र छेत महिने में जो प्रारंब पड़िवा प्रतिप्यदा से आरंब होकर के नौमी तक जो मादुरगा की पुजा होती है उसमें विसेश लाभ पाने के लिए विसेश पुन्य पाने के लिए आप या कोई आपकी मननत हो मनोकामना को पाने के लिए आप जदी प्रतिएक दिन मा के अलग-अलग रूपों का अलग-अलग भोग लगाते हैं तो आपको मनोभिलसित फल की प्राप्ति होगी इसकार से की प्रतिपदा दिन जो है मा सैल पुत्री की पुजा होती है सैल पुत्री को गाय के घी का बना हुआ मिश्टान जो है वह अतिप्रिय है इसलिए प्रथम पुजा के दिन शैल पुत्री की पुजा करें और गाय के घी से बनी हुई मिठाई का भोग लगाएं दुतिया को ब्रमशारणी की पूजा होती है ब्रमशारणी देवी की पूजा करके पंचामरित का भोग लगाएं और तीसरे दिन चंद्रघंटा की पूजा करके चंद्रघंटा देवी की पूजा करें और दूध की मिठाई दूध से बनी हुई मिठाई जो होती है उसका भो कुसमांड़ा देवी को मालपुह अतीप्रिय हे इसलिए प्रिय भोजन आप उस दिन लगाएं तो आपकी सारी मनोकामनाएं परुण होगी पांचमांद इन शकंध माता की पूजा करके आप केला का भोग लगाएं केला पका हुआ चीनिया केला जो होता है छोटा वालास उसक अठे दिन कात्यायनी देवी का पूजा करें और मिठा पान मा को अर्पन करें और मा को अर्पन करने के बाद उस पान को आप लेकर प्रशाद के रूप में पाते हैं तो आपको बहुत लाभ मिलेगा शब्तम में कालरात्री, शब्तमी को मा कालरात्री की पूजा करके गूर से बनी मिठाई का भोग लगाएं, तो अतिप्री है, मा काली के लिए कालरात्री मा काली जो हैं, उनको गूर की बनी हुई मिठाई अतिप्री हैं, और अस्टमी महागवरी, महागवरी की पूजा करने क परिबद अब नारियल का भोग लगाएं, नवमी सिद्धदात्री मा का पूजा करके उस दिन खेर पूड़ी हलुआ इत्याधी मा को भोग लगाएं कुमारी को भोजन कराएं साथ में ब्रामन को भी आप भोजन कराते हैं तो आपको पूरे नवरатरी का पुर्ण प्राप्त ह होगा